सच्रिया काल मैं हां चंचल मनोर सिंग तुसी देख रहे हैं अम्रत पर सार अम्रत पर सार दे दर्शका दा बहुत बहुत स्वागत है आज जैसी अपने दर्शका नाल सांज पो आ रहे हैं एक बड़ी मत्वपूरन ड्वेल्मेंट है के जो सरदार हरविंदर सिंग फूल का जी जो के सीनियर एड़ोकेट हैं दिल्ली हाई कोट वेचर अते तो अनुसाब नों पता है के ओ उननी सो चरासी दे सिक कतले आम दे दोशियां दे वरुद उनाने बड़े केस लड़े कहिया नों से जावा कराई हैं सो फूल का जी दा बड़ा योगदान हैं पिछले चाली साल हो केस लड़े रहे सिक कतले आम दे जड़े विक्टम सी जनानल वदी क्यों यां रिश्तेदार मारे गए जनाने आपने उपर जिमवारी लई आते बिना प्रीस लए हैं इना ने इतने साल कौम दी सेवा किती है। कौम दे असली दर्दियान एक कोई बादल परवार वर गे नहीं के एना ने उनीस सो चौरासी दे दंग्यादे के साथ नोट बनाये ओन एजिया कोई कम नी किता है ना ने बड़े मांदारान एजिमे मैं उपड़ दस्या है हसी सरद सार रविंदर सिंग फूल का जी जो एड़ोकेट अन खिते वज़ों अते साबका लीडर आफ आपोजीशन अन उना दी बारे चर्चा करन नी जा जा रहे हैं मेरी आप जीनों गुजारश है के जे कर तुसे उन्टी का नमरत पर सार नो सब्सक्राइब नी किता इसनों सब् बेल आइकन जरूर दवाओ कंटी दवाणनाल हर वीडियो जिस समय असी अपलोड करांगे उसी समय तो अड़े तक पहुंचेगी और मेरी आप जीनों की जारश है के तुसे साड़ी मदद करो पते तुसी एस वीडियो नों वाद तो वाद लोग कानल शेयर करो और अपने गुरूप पांच भी पाओ ताँ जो तो आड़े मित्रानों स्वंधियानों तो आड़े वैल विश्रानों एक वदिया किसम दी जड़ी वीडियो रपोर्टिंग है एक वदिया वनगी दी बेबाग ओ देखन नों मिले इनाने कल एथे एक अपनी मीडिये नाल जड़ी गा कि है कि ओओ अकाली दाल जाइन करन वे उन्हाने कहा है कि जदों भी सात मेंबरी कमेटी जड़ी शीरी अकाल तक हसाब ने स्थापत किती है कि ओओ नमी जड़ी परती करेगी श्रोमनी अकाली दाल विच ओस वेचे वी उदे दफतर जा कि आपना फारमपर के मेंबरशिप लेंगे चंगी काला है कि अकाली दाल जा कुछ अच्छे लीडर अच्छे इंसान में आण कि मैंना बरे तो नो दसना चानना के पन्याब असेंबली दे लीडर अफ आपोजीशन दी रहें इना ने दोजार स्तारां विच लुद्याने ने ड़े जब दाखा असेंबली अलक आया इना ने अकाली नूँ भी आ रहाया और यह आके आम आदमी पार्टी बलोगो फिर असेंबली दे लीडर भी बने सरकारतां बन गी कांग्रेस ती कोना कुल सततर सीटां सन अकाली दाल दे इससाे तां सिरफ पंद्रां सीटां आया अर्टे तेंवन आयां पार्टी जन साथ पार्टी इना ने एक ते ए अनौस्मेंट किती है बड़ी असी दा सानौ साथ नो स्वागत करना चाहिए एक जड़ी इना दी जमीन आओ बर नाले नेड़े इना दा पेंड़ा सो ए ओ थे रैंड गे भी जो इना ने दस्या पर मैं जड़ी ते गल करनी चानना ओ स्यासत नाल स्वंदत गल करना चानना उन्हाने एक बड़ी मत्तपूरण गल कही है मेरे दर्शकानों गुजारश है जरा एसनों ते आनल सुनन और इदे ते विचार करन उन्हाने कहा के पंजाब नों एक खेतरी पार्टी दी लोड क्योंके पंजाब दियां मंगां बाकी देश दियां प्रांताना लो बढ़ियां वलिखनन अते नाली सिखां दे जडे मसलें सिख अडेंटिटी ते और जो सिखां अलसबंदर उन्हाने भी खेतरी पार्टी दी बड़ी लोड है ता इनने फैसला कीता है कि इस रोम्नी अकाली दाल जो नमा बन रहा है अकाल तक द दी निगाहेट चातर चाया हेट सत मंद्री कमेटी रहीं ओस विच ए अपना डखला लेंगे होने लीडर भी हान चोंड जीत भी चुक यान पर इननने एक बड़ी ऐम गल कही है आम आदमी पार्टी बारे इननने आम आदमी पार्टी दा ना ता नहीं लिया पर इननने एक कि एक एक्सपेरिमेंट कीता गया सी नमी पार्टी बनान दा पर नमी पार्टी दा जो ओ एक्सपेरिमेंट इननने बनाया सी कीता सी ओ फेल हो गया तो नमी पार्टी केड़ी है आम आदमी पार्टी क्योंकि ओदे विच ए भी बड़े यतनसील सी इननने बड़ी मेहनत किती पजब दिया चोनाच 2017 स्रकार थे नहीं बना सके सरकार था कंग्रिस बना गी पर इना ने जो जितियां भी सीटा ते ये लीडर आफ आफ आपोजीशन बने बड़ा उच्चा रुटब़ा होंदा है लीडर आफ आपोजीशन नहीं मुखंद्री भी बनना होंदा है जे उस तो बाद कदी होना कोल बाव मात आजाए पर एना ने लीडर आफ आपजीशन तो रिजाइन करता अते एना ने मोड अपनी दिल्ली प्रेक्टे शुरू कर ली इना दा कहना एसी के जो यह उन्नी सो चरासी दे कतले आम दे केस लड़रें जिननल वदी क्या हूं यहां ओना नू इ तो तुसी कांगर अमले बन जान देओं ताह तो अनू अपना जो लसेंस मिलिया होंदा प्रेक्टेस करन लेई कोड़ांच कचैरियांच हेटली कचैरीच हाई कोड़ जा सुप्रीम कोड़ वो तो अनू स्रेंडर करना प्याद है तो यह स्रेंडर करके आए सी के खैर इस त में होंदा के जेडियां चोना हुईयां दो हजार सताराच पार्लीमेंट दियां ओदे बेच चार एंपी आम आदमी पार्टी दे आए सी ओदे बेच एक ते सी गे पगवांतमान जो होन मोख मंतरियां दो और यांपी बनेयां संग संगरूरतों एक का ऐसी गे हरविंदर सिंग खालसा ए साबका अमबेस्टर सी नार्वेच ते 1984 दे हमले दे बाद इना ने प्रोटेस्च रिजाइन कारता इको बने सी मेंबर पार्लीमेंट एक तरंबीर गांदी डाक्टर तरंबीर गांदी बड़े मांदार ते लोग सेवकान प्रेक्टेस कर दे बड़े आदे एक के बने सी एक बने सी परवैसर सादू सिंग फुरीद गोड़ सो इना चारां विच्चों दो तां पार्टी छट गे रविंदर सिंग खालसा हते तरंबीर गांदी और कहियां में लियाने मीं पार्टी छटी हते कहियां नो इना ने कड़िया इसी परकार जेड़ा सुखपाल खेरा लीडर आफ आपोजीशन उन्दा सी ओस नाल भी पार् पार्टी छट के कांग्रस जाइन कर लिए सो ए मैं तो नूँ जेड़ा उना ने कोमेंट की ता के जड़ी असी रीजनल पार्टी बनाई सी ओदा अक्सपेरिमेंट फेल हो गया पर दो हजार बाई दियां जो असेंबली दियां चोना होई हैं पजाब जो दे चो बानवे सी बादल तां पाजे गया पकोड़ा हो गया उना ची मतीनी पही चार लक्षना आरं तो बाद जमान तां जबत करां तो बाद के ओ चोन लड़ सकंड जिमनी चोनाच खैर गाले थे आगी के ए तो अनो जो हुन स्तिती लग दी है के बानवे तो चुरानवे असेंबलीज उना मले हो गया आम आदमी पार्टी देन दो वद गेरी से तो फूल का सब कह रहे हैं के एक्सपेरिमेंट फेल है काम्याब नहीं क्योंके आम आदमी पार्टी ने पजाब दे मुद्यानू ठीक टंगना ले आई नी पाणियान दा मुद्दा उत्थे खड़ा है फिर जड़ा च अब दे एस कैपिटल बिच हर्याना जेड़ा अपनी बखरी एसेंबली बनाएगा तां हर्याने नू ओदे बदले जमीन देन दा विया रैने ने आफर किती है बारा एकड़ कहर हलेता को गल बैस दा इससा है फाइल मूव होई होई है फाइल गौर्णर तक पहुंची होई है लेकिन दबाए ना कि गौर्णर नहाले तक कोई फैसला नहीं लिया गौर्णर फैसला लेकिए इस फाइल नों पे जणगे दिली जाएगी ग्रह मंत्री अमित शाकोल सो गुलाब चंद कटारिया जी जिते पन्याब दे गौर्णर अन उते चंडी गड़ दे एडमिस्ट स्टेक्टर भी हान सो कटारिया साब ने स्टेटमेंट दिती है कि उना नहीं हले तक इस फैसला नहीं लिया सो एजड़ा फूल का जी दा अकाली दाल विच जाना है और जिस तरह वो सोच रहन के भी ओ पार्टी नों मुड लोक पक्खी बनान गे लोकां दे जो पन्याब द दे लोकां दे सिखां दे मंगान जो उना दिया समस्यामान उना दे समादान ले काम करंगे यह उना दी एक बड़ी अदर्शवादी सोच है क्योंकि जो दो सात मेंबरी कमेटी विच मेंबर्शिप ड्राइव शुरू होएगी उस तों पहले ही बादल अकाली दालने अकाल तक तों मुख मोड लिया उना ने जिनना ने रजाइन किते सी उना दे रजाइन तिन दिन विच अकाल तक ते देने सी दफ्तर विच लिखती रूप जो फैसले वो नहीं देते सब उना ने जड़ी वर्किंग कमेटी दी मीटिंग बिलाने शी ओब लाई नी आकाली दल बादल बादल अकाली दल नहीं खत्म हो चुक है पर उनाने फेर उन्हों रवाइव गर लिया कोर कमेटी दी मीटिंग बिलाई या और जैडा डाक्टर दल्जी सिंग चीमा केंदा शी मैं रिजाइन किता उनाने मीटिंग स्वामी स्जीपी सीदे परदान दी गए सो ए जड़ा नमी पार्टी बनन दा ते उस दा लोग पक्यों दा सुपना फूल का जी देख रहें ए बड़ाई कुना दा अदर्श वादी विचार है एक किनिक काम्याबी हो दिया है ए देख देयां क्योंकि अकाल तकत साथ तों जो अदेश आया है उन्हाने किया है कि जेड़े भी मनिस्टर ते सुख्वीर बादल जिनाने पांथ वरोदी काम की ते सिख्वरोधी काम की तेँ अपने दस साल दे राज दोजार साथ तों दोजार सतारा तक तां जिस वकत सारे ने आपने गुना कबूल कर ले अठ गुना सुख्वीर बादल ने भी कबूल की ते उन्हाने ए क्या भी इनानो नहितक तोर ते लीडर रहन दा होन हदकार ही निय यह अपना अदकार खो चुके हैं यह लंबी लड़ाईया है कि यह मोड़ एस पार्टी उपर कबजा करन लेई क्योंकि स्तारां था मनिश्टरां एक उना वेच डिप्टी चीफ मिनिश्टर साब का अते होम मिनिश्टर दोजार साथ तो दोजार सतारां तक सुखवीर बादल भी है जड़ा सबतों महां गुनागार है जिसने आठ दे आठ कबूल कीते हैं ने अपने गुना बड़े बड़े गुना और एस करके ए देखना पेगा कि की ए जड़ी नमी साथ मेंबरी कमेटी स्थापत किती है जिदा पावर बैलनस जड़ा है बादल अकाली दे बदल द हिसरी जांदा। उधेच शात मेंबर हां चोंपन पांच मेंबर बादल काली दल देन दो मेंबर सुधार लैर कमेटी देन और ओढ़े विच जो मेंबर पाए भी हैं है ओ चाय गुना गार ते नहीं पर ओन अना ओस समीधी बादल काली दल दी जड़ी स स्यासत से गवर्में रहान सुधार लायर देज़ेदे दो पाईहान मेंबर गुर्परताप सिंग वडाला जी अते एक लुद्याने तो पाईहान वो दोनों इमानदारते खरे स्यासत दानान सो यह हुण देख्या जाएगा जेकर हुणी मुकर हो गया बादल काली दाल काल तक दे आदेशां थो ता अगों किस किसम दी स्यासत बन के निकलेगी सो उस बारे हले कोई बहुता आशाबादी होना ठीक नहीं लगदा क्योंकि जेडा बादल काली दाल दे लीडराच खोट है ओ खोट मुड सामने आगया क्योंकि ए सारा काम दो त्रीकतों वी दिनाच खटम होना सी कोटल सेवा जडिए उनानों लगई है ओ सेवा दा सारी प्रकरिया तकरीबाद वी दिनाच खटम होनी सी ते वी दिनाबाद इनाने आके अकाल तक खतम पर मुड पेश होके अपनी अरदास करानी सी कड़ा परशाद लेके उते पहुंचना सी लेकिन वी दिन ते बड़ी दूर दी काल है क्योंके बादल काली दाल ने ता फिर अपनी हैंकर दखानी शुरू कर दी है उदे बेचोना दी चाल है क्योंके 14 दिसंबर नू बादल काली दल दे मुखी सुखबीर बादल तनखाई दी तर्म खतम होनी है एजे प्रेइडेंट सो इना ने ए चलाकी कीती है के 14 दिसंबर नू जदों उदी तर्म ही खतम हो जाएगी तां फिर ओई गल ओदे रेजिगनेशन दातां कोई स्वाली पैदा नहीं होंदा जिमें के विर्सा सिंग बल्टोवादे केस विच बल्विंदर सिंग पूंदर ने एजे कार्दकारी प्रेइडेंट कीता ते उस दा अस्थीफा कबूल कर लिया उस नू पार्टी जों कड़ नहीं दोना गलाज बड़ा फर्क है तो इत्थे भी इतना दाई सिल्सला चाल रहे हैं कि उन्हों टरम पूरी करन देओ किसी बाने खिच के थोड़े इतन रहे गें जिमें तो आनू पता है कि आज तो कोई साथ दिन बाद ओदी टरम खतम हो जानी है सुपीर बादल दी ले अंगि और जेडी बर्किंग कमिटी ओता हैं जिननी देर अगली वर्किंग कमेटी नहीं बंडी सो वर्किंग कमीटी दी मार्टिकारी पर दान में नहीं बुलाई दक्तर चीमा दी जो गतीविदियान ओभी इत्राज होगा है मैं जड़ी गाल कहनी चानना के फूलका साब ने जड़ा अपना अधर्श्वादी अधार बना के बड़े अच्छे विचार है नो पार्टी जाइन करन सानु इस गाल दी खुशी है पर उना नो इनना अधर्श्वादी नी होना चाहिए दा स्यासत स्यासत है उना दा पहले जड़ा होया experience अनपाव आम आदमी पार्टी ओ कोई बहुता चंगा नहीं होया जिस करके ओ पार्टी तो रिजाइन करके मेंबर्शिप्तों मी अते उना ने बोड़ प्रेक्टस चाहिए किसी कारन कार के शुरू की थी अते होन ओ अकाली दाल वी चाहिए राजी हो यहाँ एदे होना सी तो अनू उना दी कोई साथ मिंट च्छाली सेकंड दी जेड़ी उना दी अनौसमेंट है कि ओ अकाली दाल जाइन कर रहे हैं ओ स्विच उना ने की कि क्या तुसी उना दे मूह तो ही सुनो उना बारे कुछ ते मैं तो उनू दास सका एह होना थे सी वीडियो ल पंजाब दा हाल देखके बहुत सारे ऐसे बड़ी बड़ी गिंती ते पंजाबी ने जिना नू पंजाब दा बहुत फिकर है ते ओ कुछ करना चाओं देया बिना किसे लाल्चतों बिना किसे पद्वियातों ओ पंजाब दे वास्ते कुछ करना चाओं देया बड़ी देर तो एक गल्ना चल रही हैं कि कुछ ना कुछ कीता जावे ओ लोग खास करके जड़े पॉलिटिक्स तो पसे बैठे या ओ कोई रोल प्ले करना केई बारी एवी बिचों आया के कोई नमी पार्टी बनाई जाए क्योंकि पहला जड़ा एक्सपेरिमेंट सी ओ कोई बहुता जब नहीं रहा त्या करके किसे दा नहीं पार्टी बनाऊना ले पासे नो भी बहुती हमत नहीं होई होना एक नमी अमीद जागी या जदो ए होना अकालताक साहब ने अकाली दल दे वारे जो फैसला लिया ओ फैसला लेके अकाली दल जो के पंजाब दी अपनी पार्टी है पंजाब दी खेतरी पार्टी है ते उसनो कहा के एदी मेंबरशिप दूजी आरी तो शुरू करो मेंबर बनाओ नमे डेलिगेट चुनो ते पार्टी नो एक तरह दा रीकंसिचूट किता जावे एक मौका आगया के जिस मकसद करके अकाली दल दा गठन होया सी ओस दानतां दे उते अकाली दल नो चलाया जावे एक बहुत बड़ा मौका ए ए आया तो एदे नाल एक अमीद भी जागिया के पंजाब दी अपनी ओपार्टी जेड़े के जिना दा में में पंजाब सबतों पहला पंजाबी यह ओँदा क्यूंकि पंजाब दे विच बहुत जुरूरता खेतरी पार्टी दी एक रिजल पार्टी दी पंजाब दिया समस्यां बड़ियां पैकूलियर ने बाकी स्टेटा तो उलाइदा ने इंडिया दे विच होर भी कुछ स्टेट स होया इसे करके दूर देखा होईगा कि उन ना स्टेटां विच भी हमेशें इस रिजल पार्टी आ ज्यादा स्क्सेस्ट पर रहिया ने जिन्याऋ भी सेंट्रल पार्टी destroyed dollars फ्यानों 95 चेड़ियां सपेस्पड प्रॉल्म ने प्यक्यूलर् प्रॉड्र में उन आ यह पासे नों नहीं जानदा ए पिछेवी पंजाब की भी हुएशा देखिया गया कि ए सेंट्रल पार्ट के दा त्यान ज्यादा सेंट्रल मुद्यां दे उते ही का तरत होंदा पंजाब दे मुद्यां दे नहीं होंदा इस करके पंजाब दू जुरूरता एक रिजिनल पार्टी और हुन ए मौका ए आगया कि जो साड़ी पंजाब दी अपनी रिजल पार्टी ए काली दल उसनों रवाइव किता जावे ए जो सिच्चुशन आ जाईया ए सिच्चुशन दे विच ओ लोक ओ वलंटियर जिन्ना ने पिछले दस बारा साल तो ए लीडर्शिप दे खलाफ लड़ाई लड़िया के लीडर्शिप दे रिलाइज कराया के लीडर्शिप जो असली सदान था उथ पासे हड़ गिया ओड़ाने जिन्ना ने लड़ाई लड़िया आज ये उन्ना दी जित्ता के आज जो लीडर्शिप ने रिलाइज कीता के लीडर्शिप तो गल्तियां होई ये ना गल्तियां नो रिलाइज कराया वास्ते ही ए लड़ाई लड़ी सी और ये लड़ाई लड़ रहे सी उना च के लड़े अज हुनो सारे लोग जिनना ने दस बारां साल तो इस अकाली दल्दी लीडर्शिप दे खलाफ लड़ाई लड़िया अज बौका के उस सारे हुना काली दल्दे वे चाजो जिम्हें के एकालतक साहब ने कहा के मत पेद पुल जाओ हुनो प्राने सारे मत पेद नमी अमीद दे ना लेक नमी शुरुआत कीती जावी अकालतक साहब ने साथ मेंबरी कमेटी बनाई या और साथ मेंबरी कमेटी ने हुन मेंबर्शिप दी महम शुरू करनी या नमें इलेक्शन करौनी या नमें लीडर्शिप चुननी या हुन जदो साथ मेंबरी कमेटी ये हुन मेंबर्शिप दी ड्राइब शुरू करेगी पहला थोड़ा जब है भी दास्तियां कि ए अकाल तक साहब ने तक एक सथ मेंबरी कमेटी बनाती पर इसनों होना एक तरह दी लीगल शेप देन दे वास्ते जो अकाली दल दी टॉप बॉड़ी या जेड़ी के कमेटी है उन्डा नू एक मता पास करना पाएगा एक सथ मेंबरा नू एक पॉइंट करते होए के सथ मेंबर पार्टी दे नमी मेंबर्शिप ड्राइब करनगे और सथ मेंबर पार्टी दे नमें एलेक्शन करनाओंगे और इस मते विच इस कमेटी नू पूरी खुदमक्त तियारि दिद्ती जावे किसे जो पराने आफस बेर ने उनना चो किसे दा इंटरिफरिन सना होवे ते ए मता पास करके इनना नूँ पावर ए दिद्ती जाये जानी चाही दिया और मेरी ए काली दल्दी जो प्राइजनल लीडर्शेप पा उनना नूँ बेंती या के जल्दी तो जल्दि तुसी अपनी वर्किंग कमेटी दे वेचे मता पास करके सत्व इंबरी कमेटी नूँ अपॉइंट करके और इननों कम शुरू कराए जाए ते एक मेंबर्शिप दा ते नवी मेंबर्शिप ते नवी लीडर्शिप नवी चोना दा शुरू कराए जाए मैं हो नाज़ ए फैसला लेया कि जदो एक कमेटी मेंबर्शिप दी ड्राइब शुरू करेगी ता मैं दफ्तर बिच जाके फारम परके अकाली दालदा मेंबर बनूगा ते मैं बाकी भी सारे आनू एही ओ बेंती करदा के दफ्तर जाके जो तो मेंबर्शिप ड्राइब शुरू होगे फारम परके अप मेंबर बनो उस तो बाद डेलीगेट चुनो ते डेलीगेट चुनो तो मगरो आपां ए अकाली दालनू जो साड़ी एक रिजिनल पार्टी द उसे तरह जिमें के पहला अकाली दाल दी गलोरी सी इनू बापस होते लगे है ये ते मुड़ दे सदानतां दे उपर ही अकाली दालनू चलाया जावे ते इसे बास्ते आज जो मैं तो अनू तकलीव देती तो अड़ा सारे अंदा बहुत बहुत तनवाद बहुत मेरवानी मैंनू अमीद है के जो आज तो अनू असी फूल का साथ बारे वीडियो बना के करना सांजी किती है तो अनू पसंद आई होएगी तो मैं आज करता हैं तुसी इस वीडियो नू आपने मित्रा सबंदिया नाल वाद तो वाद सांजी करोगे अते ओना नू एवी प्रेद करोगे के वो इस चैनल नू सब्सक्राइब करना ता एथे ऐसी इस वीडियो नू समाप्त कर देया तनवाद सत्रिया काल फेर आवाँगे किसी और मुद्दे ते वीडियो लाएके कार्डिनल सांज बढ़ावाद